होठ हमारे चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने के साथ साथ हमारे मुस्कान की शोभा को भी बढ़ाते हैं। लेकिन सर्दियों और गर्मियों दोनों मौसम में होठों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सर्दियों में हमारे होठ बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, जो कि दिखने में अच्छे नहीं लगते हैं। सो फ्रेंड्स, यदि आप भी सॉफ्ट लिप पाना चाहते हैं तो आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू टिप्स बताऊंगी जिन्हें आप अपना करके आप अपने होठों को सॉफ्ट और मुलायम बना सकते हैं और आपके फटे होठों की समस्या से भी आप छुटकारा पा सकते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फटे और जो दरदरे होठ हो जाते हैं उनसे आप किस प्रकार से छुटकारा पा सकते हैं, और वो भी कुछ घरेलू उपाय कर कर ही। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला मास्क है मलाई और हल्दी का मास्क। सो फ्रेंड्स, दूध की जो मलाई होती है उसमें लैक्टिक एसिड होता है जो कि हमारे लिप्स को अच्छे से मॉइस्चराइज करने में हमारी मदद करता है। इसमें हल्दी होती है जिसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी दोनों गुण पाए जाते हैं, जो कि हमारे ड्राई होठों को ठीक करके हमारे लिप्स को मुलायम बनाने में हमारी मदद करती है। हल्दी हमारे डार्क लिप्स का रंग भी लाइट करने में हमारी मदद करती है। फ्रेंड्स, इस पेस्ट को बनाने के लिए एक चम्मच मलाई और आधी चम्मच हल्दी दोनों को अच्छे से मिक्स कर कर अपने होठों पर पाँच से दस मिनट के लिए अप्लाई करें। पाँच से दस मिनट के बाद में आप अपने होठों को साफ़ पानी की मदद से साफ़ कर लें और उसके बाद में आप अपने मनपसंद लिप बाम या फिर पेट्रोलियम जेली का उपयोग करके रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। आप पाएंगे कि कुछ दिनों में आपके लिप्स सॉफ्ट और मुलायम हो जाएंगे और आपके जो फटे होठों की समस्या है उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा और जो आपके लिप्स का रंग डार्क हो जाता है उससे भी आपको जल्दी ही छुटकारा मिलेगा। हमारा सेकंड मास्क है हनी और टर्मरिक का मास्क। इसे बनाने के लिए आधा टेबल स्पून हनी और वन पिंच ऑफ हल्दी का इस्तेमाल करके इसे दोनों को अच्छे से मिक्स करके आप अपने लिप्स पर मास्क की तरह अप्लाई करें। इसे भी पाँच से दस मिनट के लिए ऐसा ही लगा रहने दें। पाँच से दस मिनट के बाद में आप इसे ठंडे पानी की मदद से साफ़ कर लें और इसके बाद में भी आप अपने मनपसंद लिप बाम या पेट्रोलियम जेली का उपयोग कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी कुछ टिप्स जिससे कि आप अपने फटे होठों की समस्या से भी छुटकारा पा सकते हैं और आप अपने डार्क लिप की समस्या से भी छुटकारा पा सकते हैं। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पर जो bell icon है उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच।